जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे SRH vs CSK यानी कि सनराइजर हैदराबाद और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में IPL 2024 का जो मैच नंबर 18 खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट वॉच करना। सबसे पहले बता दूं दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस के बारे में आपको। तो एसआरएच की जो टीम है दोस्तों वो इस सीजन अपने तीन मुकाबले खेल के सिर्फ एक ही मैच विन कर पाई है, जबकि सीएसके यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की जो टीम है वो तीन मुकाबले खेल के अपने स्टार्टिंग के दोनों मैचेस वो कर पाई है। इस मैच की बात करें तो देखो दोनों टीम्स को मैं टक्कर की टीम्स मान के चलूंगा। हालांकि अब तक देखोगे तो चेन्नई की टीम ने एसआरएच के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करी है, लेकिन एसआरएच की जो टीम के बल्लेबाजी है ना भाई, उन्होंने कमाल परफॉर्मेंस करी है। ठीक है, दो सौ सतहत्तर का जो सबसे बड़ा स्कोर बनाया था IPL हिस्ट्री का, वो भी सनराइजर हैदराबाद की टीम ने बनाया था। तो बल्लेबाजी को आप लोग बिल्कुल मैं हल्के में लेके नहीं चल सकते। इवन चेन्नई की जो टीम है उनकी गेंदबाजी लास्ट मैच दिल्ली कैपिटल्स के अगेंस्ट भी उतना बढ़िया और बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाई थी भाई, वहां पर भी ये मैच को हार के आए थे। तो चेन्नई और हैदराबाद के बीच में आपको बढ़िया मुकाबला देखने को मिलेगा। किस प्रकार इस मैच में ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन करेंगे, किसको अपनी टीम में कैप्टनसी पे रखेंगे, किसको अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी पे रखेंगे, और अपनी टीम के अंदर आप लोग as a trump card player किसको ट्राई करोगे, मतलब ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन कम है, लेकिन अगर आप लोग उन प्लेयर को डिफरेंशियल पिक में अपनी टीम में ट्राई करना चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो, और जो अच्छे खासे पॉइंट्स करके आपको एक तरफा भी विन करवा सकते हैं। तो बैटिंग से कौन से प्लेयर ट्रम्प कार्ड प्लेयर रहेंगे और गेंदबाजी से कौन से प्लेयर को आप लोग as a trump card player use करोगे, आगे वीडियो में सारी चीजें डिस्कस की जाएंगी। तो वीडियो कंप्लीट वॉच करना, कोई भी इंफॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी। दूसरी चीज आपको बता दूं, इस वीडियो के अंदर दोस्तों आपके लिए पांच हजार रुपीज का फ्री गिव अवे रहेगा, और गिव अवे के लिए पार्टिसिपेट करने के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो के अंदर आपसे ना कहीं पे भी मैं तीन क्वेश्चन करूंगा और तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपको सिंपली कमेंट सेक्शन के अंदर करना है। जिसके भी तीनों आंसर सही होंगे उनको देखो मैं दस विनर अनाउंस करूंगा भाई, जिनको पाँच पाँच सौ रुपये मेरी साइड से मिलेंगे, जो भी गिव अवे को यहाँ पे विन करके जाएंगे। ठीक है, जिसके भी तीनों आंसर सही होंगे। अगर मान लीजिए बाई चांस किसी के आंसर सही नहीं भी निकलते तो भी कोई दिक्कत नहीं भाई, मैं रैंडमली कोई भी दो कमेंट पिक करूंगा और उनको मेरी साइड से दो सौ रुपये यहाँ पे फ्री में दिए जाएंगे और ये श्योरिटी के साथ दिए जाएंगे। तो कमेंट सेक्शन के अंदर आपको कमेंट जरूर करना है भाई। सबसे पहले तो पाँच हज़ार रुपीज़ का फ्री गिव अवे रहेगा, उसके अंदर पार्टिसिपेट करो, बाकी बढ़िया से कमेंट भी कर देना। अगर आपका आंसर सही नहीं होगा तो आपका रैंडम कमेंट जो रहेगा उसके अंदर भी पिक जरूर हो सकता है। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए दो चीज़ें कंपलसरी रहेंगी। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक जरूर से करना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े दोस्तों, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर टॉप पे पिन कमेंट है, लिंक आपको मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में कोई भी चेंजेस करेंगे लास्ट मोमेंट, या फिर गिव अवे विनर की जो अनाउंसमेंट रहेगी वो भी Telegram Channel पर की जाएगी। तो कमेंट सेक्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, सिंपली क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहाँ से बात करें दोस्तों मैच के बारे में, सबसे पहले वेन्यू की बात करें, राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के वेन्यू पर यह मैच खेला जाएगा। विकेट की बात करें, एक बैटिंग सरफेस आपको देखने को मिलेगा। बैटिंग सरफेस क्यों देखने को मिलेगा उसका रीजन आपको बता दूं, क्योंकि यहाँ पे जो लास्ट मैच हुआ था ना SRH वर्सेज एमआई, यानी कि हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच में, उस मैच में देखो हैदराबाद यानी कि एसआरएच की जो टीम थी इन्होंने भाई पहले बैटिंग करते हुए दो रन का बड़ा स्कोर किया था, जो कि IPL हिस्ट्री में सबसे बड़ा स्कोर था। बदले में चेज करते हुए मुंबई इंडियंस की टीम ने दो रन करे थे, मतलब भर भर के रन हमें उस मैच में देखने को मिले थे। तो यहाँ का जो विकेट रहेगा वो बल्लेबाजों को अच्छी खासी हेल्प कर सकता है। लेकिन भाई देखो हर मैच में 200 प्लस के रन भी नहीं बनेंगे, ये भी ध्यान में रखना। आप लोग एक सौ पचहत्तर, एक सौ अस्सी के आसपास का स्कोर मान के अपना टीम सिलेक्शन इस मैच में कर सकते हो। अगर 200 प्लस बनते हैं प्लस पॉइंट रहेगा, अदरवाइज 170 से 180 का आप लोग यहाँ पे एवरेज स्कोर मान के चलना। अच्छा विकेट रहेगा तेज गेंदबाजों के लिए। स्पिन के मुकाबले यहाँ पे जो फास्ट बॉलिंग होती है वो नॉर्मली ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करती है। वेदर की बात करें बढ़िया मौसम रहेगा, बारिश के कोई चांसेस नहीं बनेंगे। पिछले पांच टी ट्वेंटी का एवरेज स्कोर इस वेन्यू पे एक सौ बानवे के आसपास है। लास्ट मैच में भी बड़े स्कोर बने, ऑलमोस्ट ये कह सकते हो कि भाई दोनों इनिंग्स के अंदर ढाई सौ प्लस का स्कोर बना था, ठीक है। यहाँ से बात करें दोस्तों हेड टू हेड मैचेस की, तो दोनों टीम्स के बीच में पिछले पांच साल में नौ मुकाबले हुए, तो SRH ने तीन, तो यहाँ पे चेन्नई सुपर किंग्स ने छह मुकाबले विन करे। वैसे देखा जाएगा नॉर्मली तो चेन्नई आपको फेवरेट टीम दिखेगी, लेकिन इस सीजन जिस प्रकार की परफॉर्मेंस सनराइजर हैदराबाद की टीम ने करी है ना भाई, उस टीम को आप लोग हल्के में मत लेके चलना। तो मैं ये मैच देखो फिफ्टी फिफ्टी मान के चलूंगा दोनों टीम्स के साइड, कोई भी यहाँ पे मैच को विन कर सकती है। अगर बात करें पिछले पांच मैच की फॉर्म की, तो SRH सिर्फ एक मुकाबला, जबकि चेन्नई सुपर किंग्स अपने चार मुकाबले विन कर चुकी है। Last match Chennai super Kings की जो टीम है वो भाई हार के आई है, तो थोड़ा सा ध्यान देना। हैदराबाद को भी आप लोग बिल्कुल लाइटली लेके नहीं चलोगे। तो क्या चीजें आपको ध्यान में रखनी है, बैटिंग सरफेस रहेगा, एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी का स्कोर एक एवरेज स्कोर रहेगा। इससे कम स्कोर में शायद यहाँ पे चेजिंग टीम मैच को विन कर जाए और फर्स्ट बैटिंग शायद स्कोर को डिफेंड ना कर पाए। स्पिन के मुकाबले जो पेस बॉलिंग रहेगी वो आपको फिर भी थोड़ा सा ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए इस मैच में कहीं ना कहीं दिख सकती है। अभी चलते हैं दोस्तों टीम सिलेक्शन के ऊपर। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर आएंगे तो पहली ऑप्शन आपको मिलेगी हंड्रेड क्लासेन की, दूसरी मिलेगी भाई एम एस धोनी की। देखो धोनी ने लास्ट मैच में सोलह गेंद के अंदर सैंतीस रन के समथिंग कुछ पारी खेली, जो कि काफी बढ़िया पारी थी। लेकिन एक चीज और समझना भाई, लास्ट मैच में चेन्नई सुपर किंग्स यानी कि सीएसके की जो टीम थी इसके विकेट जल्दी गिरे थे, ऊपर वाले जो बल्लेबाज थे वो बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, उसके चलते एमएस को बल्लेबाजी का मौका मिला और इन्होंने काफी बढ़िया पारी खेली। अगर बाई चांस मान लीजिए चेन्नई का टॉप ऑर्डर कोलैप्स नहीं करता, उनके विकेट जल्दी नहीं गिरते, एमएस की बल्लेबाजी नहीं आएगी, और अगर बल्लेबाजी आई भी गई तो भाई हो सकता है मुश्किल से एक डेढ़ दो ओवर इनको बल्लेबाजी का मौका मिले, ज्यादा मौका नहीं मिलेगा। तो आप लोग यहाँ से एमएस को स्मॉल लीग की टीम से तो हटा ही सकते हो। क्लासेन आपके लिए बिल्कुल और टोटली सेफ ऑप्शन है, दुनिया इनको कैप्टनसी पे भी रखेगी और भाई कैप्टनसी लायक इन्होंने परफॉर्मेंस करी भी है। तो देखो यहाँ पे क्लासेन की जो फॉर्म रही है इस सीजन हमें एक अलग ही लेवल पे देखने को मिली है। लास्ट मैच में भी तगड़ी हिटिंग करके गए थे, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे इनको अपनी टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, चाहे वो जीएल की बात हो या फिर भैया एसएल यानी कि स्मॉल लीग की बात हो। टॉप क्लास परफॉर्मेंस क्लासेन ने करी और तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है। चेन्नई जैसे गेंदबाजों के सामने तो डेफिनेटली एक बार मैं फिर से क्लासेन के बल्ले से एक बड़ी पारी की उम्मीद करके जरूर चलूंगा। लास्ट मैच में तेरह गेंद में चौबीस रन करे, सेकंड मैच में चौंतीस गेंद में अस्सी रन की not out पारी और पहले मैच में उनतीस गेंद के अंदर तिरसठ रन की काफी बढ़िया पारी। तो कमाल की परफॉर्मेंस अब तक हंड्रेड क्लासेन ने करके दिखाई है। एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। उसके बाद में आएंगे दोस्तों यहाँ से बैटिंग सेक्शन के अंदर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को इंस्टॉल नहीं किया तो भाई वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको माई इलेवन सर्कल का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक से आप लोग यहाँ पे डाउनलोड करके खेलना स्टार्ट कर सकते हो। पहली बार रजिस्टर करने पे आपको पंद्रह सौ रुपीज़ का फ्री कैश बोनस मिल जाएगा। तो भाई आप लोग अगर अब तक आपने रजिस्टर नहीं किया माई इलेवन सर्कल पे तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहां से आप लोग इंस्टॉल जरूर से कर लीजिए। पहली बार फिर से बता दूं, रजिस्टर करने पे आपको पंद्रह सौ रुपीज़ का फ्री कैश बोनस यहाँ पे जरूर से मिल जाएगा। दूसरा भाई यहाँ पे देखो पहली बार डिपॉजिट करने पे आपको बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी मिलेगा। मतलब मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आपको बता दूं, अगर आपने यहाँ पे देखो सौ रुपीज ऐड करे, ठीक है, सौ रुपीज ऐड करोगे तो आपके वॉलेट के अंदर आपको एक सौ बीस रुपए मिलेंगे। मतलब जितने भी रुपीज आप लोग ऐड करोगे पहली बार उतने पे आपको बीस परसेंट का यहाँ पे एक्स्ट्रा कैश भी देखने को मिलेगा। दूसरा आपको बता दूं बड़ी लीग्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जहां पे मेगा जीएल के अंदर आप लोग फर्स्ट प्राइज के रूप में तीन करोड़ रुपीज विन कर पाओगे, प्लस आपको टाटा एसयूवी कार देखने को मिलेगी। और इतने बड़े प्राइजेस शायद आपको दूसरी कोई अदर फैंटेसी ऐप ना दे। तो अगर आपने माई इलेवन सर्कल पे अपनी टीम नहीं बनाई दोस्तों, डिस्क्रिप्शन के अंदर माई इलेवन सर्कल का लिंक आपको मिलेगा, वहां से इंस्टॉल करके डाउनलोड करके आप लोग अपना रजिस्टर करके पंद्रह सौ रुपये के कैश बोनस के साथ में अपना टीम सिलेक्शन करके भाई इस मेगा लीग को आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद में बता दूं भाई यहाँ पे आपको एक मेगा कॉन्टेस्ट देखने को मिलेगा, वो भी भाई साहब सिर्फ एक रुपए के अंदर, ठीक है। और इतनी कम एंट्री फीस में आपको अदर कोई भी फैंटेसी ऐप भाई साहब आपको कोई भी कॉन्टेस्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो माई इलेवन सर्कल काफी बढ़िया और जबरदस्त ऐप है। तो अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया तो भाई जरूर आप लोग इंस्टॉल करके यहाँ पे पहली बार साइन अप कर सकते हो। पंद्रह सौ रुपीज़ आपको कैश बोनस मिल जाएगा। मैंने तो अपनी टीम माई इलेवन सर्कल पे बना ली, अगर आपने नहीं बनाई है तो दोस्तों आप लोग भी मेरे साथ में माई इलेवन सर्कल पे खेलना स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ से बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन के अंदर आपको सबसे पहले ऋतुराज गायकवाड़, शिवम दुबे, मयंक अग्रवाल, ट्रेविस हेड, नीचे आएंगे तो यहाँ से आपको दिखेंगे रचिन रविंद्रा, अजिंक्य रहाणे। उसके बाद में देखो अभिषेक शर्मा के साथ में आपको अब्दुल समद और यहाँ पे दिखेंगे भाई समीर रिजवी। तो काफी सारी ऑप्शंस आपको मिलेगी बैटिंग सेक्शन के अंदर। सबसे पहले बात करेंगे सेफ ऑप्शन की और उसके बाद में बात करेंगे ट्रम्प कार्ड प्लेयर में आप लोग किसको ट्राई करोगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले बता दूं जो गिव अवे के तीन क्वेश्चंस आपके लिए रहेंगे वो किन प्लेयर से रिलेटेड रहेंगे। सबसे पहले ऋतुराज गायकवाड़, शिवम दुबे और यहाँ पे ट्रेविस हेड, तीनों प्लेयर से रिलेटेड रहेंगे भाई। इन तीनों प्लेयर के जो क्वेश्चंस रहेंगे वो ही रहेंगे कि भाई ऋतुराज गायकवाड़ कितने रन और कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे, जबकि शिवम दुबे कितने रन और कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे इस मैच में, ट्रेविस हेड कितने रन और कितने फैंटेसी पॉइंट करेंगे, ठीक है। तीनों क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट सेक्शन के अंदर करना है और ध्यान में रखना वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर से कर लेना। साथ में आपको हैशटैग यूज करना है भैया Anku Rao. तो तीनों क्वेश्चंस के आंसर आप लोग फटाफट जी और कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से कीजिए। सेफ ऑप्शन की बात करें दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ सेफ रहेंगे, शिवम दुबे सेफ रहेंगे, नीचे आओगे ट्रेविस हेड, रचिन रविंद्र और यहाँ से अभिषेक शर्मा। देखो ये जो पांच प्लेयर रहेंगे ना ये टोटली सेफ ऑप्शन है कि बैटिंग सेक्शन के अंदर आपकी स्मॉल लीग की टीम के लिए। जीएल में किस प्लेयर को ड्रॉप करोगे आपको वो भी समझाऊंगा और स्मॉल लीग में आप लोग as a trump card player किसको ट्राई करोगे उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करेंगे, शिवम दुबे आपको मोस्टली सेकंड डाउन दिख सकते हैं या फिर टीम चाहे तो भाई इनको थर्ड डाउन भी बल्लेबाजी करवा सकती है लास्ट मैच की तरह, क्योंकि शिवम दुबे से पहले डैरिल मिचेल को टीम ने बल्लेबाजी करवाई थी। तो ये भी थोड़ा सा चेन्नई सुपर किंग्स की जो टीम है अपनी बल्लेबाजी में चेंजेस करके भाई थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करती है। उसके बाद में ट्रेविस हेड तो कमाल की परफॉर्मेंस ऑलरेडी कर चुकी है लास्ट मैच, हालांकि उतना कोई बेहतर परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। रचिन रविंद्रा लास्ट मैच बोला था ड्रॉप करके रिस्क उठा लेना भाई नहीं चलेंगे, और अगर आपने ड्रॉप करके रिस्क उठाया होगा या फिर नॉर्मल पिक में भी रखा होगा नोट है कैप्टन वाइस कैप्टन, तो भी आपने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी होगी। उसके बाद में अभिषेक शर्मा तो भाई टॉप क्लास परफॉर्मेंस ऑलरेडी कर चुके हैं, जो कि वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे। सबसे पहले बात करें गायकवाड़ टोटली सेफ है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए, और अब तक गायकवाड़ की जो फॉर्म रही है वो चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के लिए उतना क्वालिटी फॉर्म हमें नहीं देखने को मिली। कैप्टनसी का प्रेशर कह लो या फिर भाई साहब आप लोग कुछ भी कह सकते हो, लास्ट मैच में केवल एक ही कर पाए।
और भाई सेकंड मैच में देखोगे 46 की पारी थी, एक मैच में केवल 15 ही करे थे, मतलब एक ही मैच में ठीक ठाक पारी है। बाकी स्मॉली के लिए सेफ ऑप्शन है, ट्राई जरूर करेंगे, ठीक है। शिवम दुबे टोटली डिपेंड करता है मैच की सिचुएशन के ऊपर, टीम इनको सेकंड डाउन भी खिला सकती है, टीम इनको थर्ड डाउन भी खिला सकती है। मेरे अकॉर्डिंग अगर सेकंड डाउन खिलाए तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है चेन्नई की टीम के लिए, जो इन्होंने स्टार्टिंग के मैचेस में किया था। तो ज़्यादा नीचे शिवम दुबे को ना रखे, प्लस पॉइंट रहेगा। उसके बाद में ट्रेविस हेड ओपनिंग बल्लेबाजी, और एक मैच में तो भाई कितना तगड़ा स्टार्ट दिया था यहाँ पे हैदराबाद की टीम को, वो तो आपने देख ही लिया होगा। तो ट्रेविस हेड खतरनाक प्लेयर, और देखो मेरा फेवरेट प्लेयर मैं आपको हमेशा बार बार एक ही चीज़ रिपीट करता हूँ। और लास्ट मैच में ही केवल उन्नीस कर पाई, लेकिन एक मैच खेले थे जहां पे इन्होंने पहले ही मैच में बासठ रन की चौबीस गेंद के अंदर बहुत ही जबरदस्त पारी खेली। और स्मॉली की टीम के लिए भाई टोटली सेफ ऑप्शन है, आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करोगे। रचिन रविंद्रा देखो इस मैच में आपके लिए जरूर इंपॉर्टेंट रहेंगे, जरूर टीम में रखोगे। लेकिन एक चीज आपको बता दूं दोस्तों, ये ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे, ठीक है। अब हैदराबाद की टीम के लिए क्या होगा, यहां से स्टार्टिंग के अंदर गेंदबाजी करेंगे भुवनेश्वर कुमार, और इनके साथ में देखो किसके साथ में टीम हो सकता है, जयदेव उनादकट के साथ में भी स्टार्ट करवा सकती है। लेकिन सबसे पहले बात करूं भुवनेश्वर के सामने ना रचिन रविंद्रा के विकेट जाने के चांसेस थोड़े बन सकते हैं। क्यों बन सकते हैं उसका रीजन समझा दूं। पहली चीज तो भुवनेश्वर के पास में स्विंग आपको काफी बढ़िया दिखेगा। दूसरा भाई देखो भुवनेश्वर कुमार ना स्लोअर वंस का काफी बढ़िया यूज करते हो, रचिन रविंद्रा टोटली हिटिंग के ऊपर ज्यादा फोकस करके चलेंगे, और उस केस में क्या होगा कि भुवनेश्वर यहाँ पे विकेट कहीं ना कहीं रचिन रविंद्रा का स्टार्टिंग ओवर्स में जरूर निकाल सकते हैं। हालांकि अब तक भुवनेश्वर का फॉर्म उतना बढ़िया नहीं है, लेकिन वो एक अलग चीज है दोस्तों। यहाँ पे आपको बता दिया भुवनेश्वर कुमार के सामने रचिन रविंद्रा के विकेट जाने के चांसेस थोड़े बन सकते हैं। अगर भुवनेश्वर कुमार को थोड़ा स्टार्टिंग में बढ़िया से खेल के निकाल देंगे तो डेफिनेटली फिर रचिन रविंद्रा को शायद कोई ज्यादा प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो ये चीज आप लोग सबसे पहले थोड़ा सा ध्यान में रख के चलोगे, ठीक है। उसके बाद में बात करें ऋतुराज गायकवाड़, टोटली भैया सेफ ऑप्शन है, नो डाउट बहुत ही बढ़िया और टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, हालांकि फॉर्म अब तक उतनी बढ़िया नहीं है। शिवम दुबे देखो ये तो हिटिंग वाले प्लेयर है, ये तो आएंगे चेन्नई के लिए, स्पिन गेंदबाजी जैसे ही उतरेगी ये तो भाई हिटिंग करेंगे डेफिनेटली, इनकी परफॉर्मेंस लक पे ज़्यादा डिपेंड करेगी। ट्रेविस हेड मेरा फेवरेट, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे और शुरुआत करेंगे चेन्नई सुपर किंग्स के लिए दीपक चाहर, और इनके साथ में शुरुआत करेंगे यहाँ से भैया अदर गेंदबाज जो रहेंगे तुषार देशपांडे। देखो देशपांडे लास्ट मैच में भी बढ़िया गेंदबाजी करके गया था, हालांकि इसको विकेट नहीं मिला, बट चार ओवर में समथिंग चौबीस रन दिए थे, उतने महंगे नहीं पड़े, बट विकेट फिर भी नहीं मिला। दीपक चाहर की बात करें एक ही मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस, बाकी के मैचेस में फ्लॉप है, बट इनके पास में आपको स्टार्टिंग ओवर्स में ना स्विंग बहुत बढ़िया देखने को मिलेगा। बट मेरे अकॉर्डिंग ट्रेविस हेड को शायद इनके सामने उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, लेकिन दीपक चाहर के सामने कहीं ना कहीं मयंक अग्रवाल के विकेट जाने के चांसेस थोड़े से जरूर बन सकते हैं, तो ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से बात करें रचिन, रचिन रविंद्रा के बारे में आपको चीज़ें बता दी। अभिषेक वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे, डिपेंड करता है कि सनराइजर हैदराबाद का विकेट कितनी जल्दी गिरता है। बाकी मेरे अकॉर्डिंग टोटली सेफ ऑप्शन है। स्पिन गेंदबाजी की भी बात करूंगा तो वहां से देखो आपको दिखेंगे भाई रविंद्र जडेजा, ठीक है, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी, यहाँ पे अभिषेक करेंगे लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाजी। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे रचिन रविंद्र जडेजा के सामने अभिषेक के विकेट जाने के चांसेस कम और अभिषेक शायद यहाँ पे जडेजा की पिटाई अच्छी खासी कर सकते हैं। बाकी स्पिन के अंदर आपको उतना कोई क्वालिटी में अदर ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगी। हो सकता है इस मैच में टीम कहीं ना कहीं यहाँ पे मौका दे सकती है भाई किस गेंदबाज को, जिसके अंदर नाम रहेगा महेश तीक्ष्णा का। क्यों दे सकती है? क्योंकि इस मैच में आपको एक चीज़ बता दूं, मुस्तफिजुर रहमान नहीं खेलने वाले। अगर आपने इकसठ परसेंट में इनका सिलेक्शन कर रखा है तो भाई अपनी टीम से ड्रॉप करके जरूर से चल सकते हो, ठीक है। नीचे आओगे समीर रिजवी, अब्दुल समद को मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा स्मॉली के पर्पज से। अजिंक्य रहाणे आपके लिए एक बार फिर से ट्रम्प कार्ड ऑप्शन रहेंगे, ध्यान में रख के चलोगे। बहुत ही बढ़िया पिक है, तीस परसेंट सिलेक्शन हमने डिफरेंशियल पिक में ट्राई किया था, बढ़िया परफॉर्मेंस करके एक तरफा विन करवाया था। वन डाउन बल्लेबाजी लास्ट मैच की तरह एक बार फिर से आपके लिए डिफरेंशियली बहुत बढ़िया पिक रहेंगे, तो स्टार लगा के चलना। आप लोग अपनी टीम में यूनिक ऑप्शन में जरूर से ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में मयंक अग्रवाल, दीपक चाहर के सामने विकेट जाने के चांसेस बन सकते हैं कहीं ना कहीं, बट यूनिक ऑप्शन या फिर ट्रम्प कार्ड में ट्राई कर सकते हो। सेफ ऑप्शन में मैं लेके इनको बिल्कुल नहीं चलूंगा। मेरी जो टॉप की पिक रहेंगे वो अजिंक्य रहाणे रहेंगे इस मैच में, टोटली डिफरेंशियल और टोटली ट्रम्प कार्ड प्लेयर में जिसको आप लोग ट्राई कर पाओगे। ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर रविंद्र जडेजा आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकती है, चाहो ट्राई करना कर सकते हो, बट फिलहाल मैं इनको ड्रॉप करके रखूंगा। बाकी बल्लेबाजी बैकअप भी मिलेगा, चार ओवर गेंदबाजी भी मिलेगी, तो भाई अगर आपको टोटली सेफ खेलना है ना, आप लोग अपनी टीम में बैक करके चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मार्करम के साथ में फिलहाल जाऊंगा, हालांकि मार्करम ने अब तक उतनी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं करी टीम के लिए, सेकंड डाउन बल्लेबाजी करेंगे, उठा सकते हो। मिचेल के साथ में जा सकते हो, मिचेल एक से दो ओवर गेंदबाजी भी करवा रहे हैं, जैसा कि लास्ट मैच में हमें देखने को मिला था। सो मिचेल बल्लेबाजी में भी थोड़ा सा ऊपर आ सकते हैं, डिपेंड करता है चेन्नई सुपर किंग्स के ऊपर, ठीक है। किसी मैच में सेकंड डाउन खिला रही है भाई, किसी मैच में थर्ड डाउन, तो वो तो उनके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी एक बढ़िया ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। नीचे कुछ खास ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे सरफराज को, सॉरी सरफराज नहीं भैया, शाहबाज को ट्राई कर सकते हो। वॉशिंगटन सुंदर स्पिन के लिए आपके लिए डिफरेंशियल, ठीक है। बाकी बल्लेबाजी से ज़्यादा उम्मीदें आपको नहीं रखनी। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आएंगे, सबसे पहले रखेंगे यहाँ पे भैया पैट कमिंस को, मसीथा मथीशा पाथीराना को, दो प्लेयर आपके लिए बहुत ही बढ़िया विकल्प रहेंगे। यहाँ से देखो देश पांडे की जगह आप लोग मयंक मार्कंडे, मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा यूनिक ऑप्शन हो सकते हैं, तो मयंक मार्कंडे पे आप लोग थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो इस मैच में कहीं ना कहीं अपनी टीम के अंदर as a trump card option में ट्राई करके। नीचे आओगे तो कुछ खास ऑप्शन आपको नहीं दिखेगी, फिर से रिपीट कर रहा हूँ भाई, एक चीज आपके लिए मुस्तफिजुर नहीं खेलेंगे इस मैच में, अपनी टीम से ड्रॉप करके आप लोग जरूर से चलोगे। भुवनेश्वर आपके लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे इस मैच की। यहां से आपको बता दूं आपके लिए डिफरेंशियल रहेंगे भैया तुषार देशपांडे। पहले गेंदबाजी चेन्नई सुपर किंग्स, तुषार देशपांडे आपकी टीम में यूनिक ऑप्शन में आ जाएंगे। मयंक मार्कंडे टोटली यूनिक रहेंगे, यहां से भुवनेश्वर कुमार आपके लिए टोटली डिफरेंशियल पिक रहेंगे। चाहो दीपक चाहर के साथ में जाना, इसके साथ में जा सकते हो। जडेजा आपके पास में टोटली सेफ ऑप्शन है भाई, इसको उठा सकते हो। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप लोग अपनी टीम में कौन से प्लेयर को लेके चलोगे। मैं मयंक मार्कंडे को थोड़ा सा डिफरेंशियल ऑप्शन में अपनी टीम में इस मैच में ट्राई करना जरूर चाहूंगा। हालांकि स्पिन इस वेन्यू पे उतना बेहतर नहीं करती भाई, तो आप लोग किसी भी एक फास्ट बॉलर को भी अपनी टीम में बैक करके चल सकते हो। तो मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो फिलहाल बनके क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं एक बार आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। अपने अकॉर्डिंग चेंजेस करना चाहो चेंजेस कर सकते हो। मैं देखो मयंक मार्कंडे को ड्रॉप करके अपनी टीम के अंदर एक एक्स्ट्रा गेंदबाज चेन्नई सुपर किंग्स का उठा सकता हूँ। यहाँ से मैं डेरिल मिचेल को भी ड्रॉप करके भाई हो सकता है अपनी टीम में चेन्नई के एक एक्स्ट्रा गेंदबाज भी लेके चलूँ। तो ये देखो आप लोग चेंजेस मान के चलना, एक से दो चेंजेस इस टीम में देखने को मिल सकते हैं। तो जो भी चेंजेस होंगे Telegram Channel पर आपको अपडेट किया जाएगा। कमेंट सेक्शन में लिंक है, सबसे ऊपर पिन कमेंट मिलेगा, वहां पे लिंक है, सिंपली क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो यहाँ से क्लासन बढ़िया विकल्प रहेंगे, ट्रेविस हेड रहेंगे भाई, अभिषेक शर्मा है आपके पास में, रचिन रविंद्रा रहेंगे, ऋतुराज गायकवाड़ रहेंगे। ये पांच प्लेयर टोटली सेफ ऑप्शन रहेगी इस मैच की कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। मयंक मार्कंडे की जगह रविंद्र जडेजा आप लोग अपनी टीम में यूनिक ऑप्शन में ट्राई कर सकते हो, या फिर मार्करम को भी ड्रॉप करके आप लोग जडेजा के साथ में इस मैच में यूनिक अपनी टीम के अंदर जा सकते हो। तो ये चेंजेस आप लोग अपने अकॉर्डिंग कर लेना। ये मेरी डी इलेवन की टीम रहेगी, आपको मैं अदर टीम अपनी दिखा दूं तो दोस्तों ये आप लोग देख पाओगे, ये मेरी रहेगी माई इलेवन सर्कल पे जो मेरी टीम आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे मैंने ज़्यादा चेंजेस नहीं करे, सिर्फ एक ही चेंज आपको दिखेगा, जडेजा को मैंने रखा है भैया यहाँ से एडन मार्करम को अपनी टीम से ड्रॉप करके, ठीक है। बाकी आप लोग मार्करम को रखना चाहो तो जडेजा को या फिर मयंक मार्कंडे को ड्रॉप करके आप लोग एडन मार्करम को भी डायरेक्ट अपनी टीम में ले सकते हो। कैप्टनसी पे देखो यहाँ पे क्लासन रहेंगे, वाइस कैप्टनसी पे रविंद्रा रहेंगे। रविंद्रा के भुवनेश्वर के सामने विकेट जाने के चांसेस बन सकते हैं, बस वो एक चीज़ आप लोग थोड़ा सा अपने माइंड में लेके चलना। इनके जगह आप लोग देखो यहाँ से ट्रेविस हेड को भी ले सकते हो अपनी टीम में। अजिंक्य रहाणे इस मैच में मैंने यानी कि माई इलेवन सर्कल की टीम में मैंने इनको यूनिक ऑप्शन में रखा है, ठीक है। तो ये दो चेंजेस आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे। बाकी सेफ ऑप्शन में आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो भी प्लेयर रखना चाहो तो वो रख सकते हो। चेंजेस क्या करोगे वो भी चीज़ मैंने आपको यहाँ पे टोटली समझा दी है। और ये जो मेरी टीम रहेगी दोस्तों, ये मेरी टीम रहेगी डी इलेवन के ऊपर, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग चेंजेस क्या करोगे वो भी चीज़ आपको समझा दी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।